हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Math Indians में। कक्षा 12 गणित में इस समय हमारा चैप्टर चल रहा है vector algebra, सदिश बीजगणित। और आज के इस वीडियो में हम शुरू करने जा रहे हैं प्रश्नावली 10.4 को। ठीक है, तो भाई सदिश बीजगणित में अभी तक हम तीन प्रश्नावलियां पहले ही पढ़ चुके हैं। सबसे पहले हमने पढ़ी थी 10.1, भाई उसमें हमने सीखा था कि सदिश क्या होते हैं और अदिश क्या होते हैं, और भाई दोनों में मेन डिफरेंस क्या है, ये सब हमने 10.1 में सीखा था। उसके बाद भाई 10.2 में क्या था, अब केवल हमें वेक्टर पढ़ने हैं, अदिश तो पढ़ने नहीं है, तो हमने सदिश का योग, अंतर, इस प्रकार की भाई चीजें हमने 10.2 में सीखी थी। उसके बाद 10.3 में आई थी गुणा। अब भाई सदिश की गुणा हम दो प्रकार से करते हैं, ठीक है। तो पहले था डॉट प्रोडक्ट, जो कि हमने 10.3 में हल किया था। डॉट प्रोडक्ट अर्थात अदिश गुणन, तो 10.3 में हमने पढ़ा था डॉट प्रोडक्ट को, अदिश गुणन को। अब भाई प्रश्नावली है 10.4, तो यहां हम पढ़ने वाले हैं cross product को। Cross product अर्थात सदिश गुणन। तो भाई इस वाले वीडियो में हम सदिश गुणन पढ़ने वाले हैं कि भाई दो वेक्टर का हम cross product कैसे निकाल सकते हैं। ठीक है भाई, चलिए शुरू करते हैं। तो अब भाई देखिए कि ये सदिश गुणन होता क्या है। अब मान लो कि हमारे पास कोई वेक्टर ए इस प्रकार से है, ये हमारा वेक्टर ए है। अब भाई एक हमारे पास वेक्टर बी है, ये हो गया, ठीक है, और दोनों के बीच थीटा कोण है। एक वेक्टर ए है, एक वेक्टर बी है, और भाई दोनों थीटा कोण बनाते हैं। तो जो पिछली प्रश्नावली में हमने पढ़ा था उसे हम कह रहे थे डॉट प्रोडक्ट। क्या भाई कह रहे थे? डॉट प्रोडक्ट, ठीक है, अदिश गुणन। वो क्या होता था? A dot B equal to mod of A mod of B cos theta. क्योंकि भाई डॉट प्रोडक्ट में क्या था, केवल हमें मॉड्यूलस, जो हमारा मैग्नीट्यूड है वही चाहिए होता है, परिमाण, दिशा की कोई आवश्यकता नहीं होती है। ठीक है, तो डॉट प्रोडक्ट में केवल परिमाण चाहिए, दिशा की आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन यह है cross product, सदिश गुणन, यहां पर हमें परिमाण भी चाहिए और भाई दिशा भी चाहिए होगी। अब ध्यान देना, मान लो कि भाई आप ए से बी में गुणा करना चाहते हो, ए से बी में गुणा करना चाहते हो cross product. अब भाई दोनों में ना डिफरेंस देखिएगा, A cross B equal to, देखो परिमाण तो वही आएगा जो यहां पर आ रहा था, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, Mod of A mod of B. यहां पर कॉस थीटा था और भाई यहां पर आ जाएगा साइन थीटा। अब ध्यान दीजिएगा, अगर भाई आप इस पूरे का मान निकालोगे तो कोई ना कोई गिनती आंसर में आएगी, अर्थात ये हमारा परिमाण है, ये जो पूरा है वो क्या है, परिमाण है। अभी हमें यहां दिशा का पता नहीं है, भाई Cross product है तो परिमाण भी होना चाहिए और दिशा भी होनी चाहिए। तो परिमाण तो आपने मालूम कर लिया कि modulus of A into modulus of B sine theta. अब इसकी हम दिशा कैसे पता करेंगे, तो भाई उसके लिए ना एक छोटा सा उदाहरण देख लो। मान लो कि हमारे पास ये कोई स्क्रू है, स्क्रू होता है भाई, उसे हम क्या करते हैं, पेचकस से टाइट कर देते हैं। अब भाई मान लो कि उसे हम इस प्रकार से घुमा रहे हैं, ऐसे घुमा रहे हैं, ठीक है, इस प्रकार से घुमा रहे हैं तो क्या होगा, ये ऊपर की ओर जाएगा। जब आप ऐसे घुमाओगे तो ये ऊपर की ओर जाएगा। तो जब हम ए से बी की ओर जाएंगे, ठीक है, इस प्रकार से, अगर हम एंटी क्लॉकवाइज जा रहे हैं तो एंटी क्लॉकवाइज अर्थात दक्षिणावर्त, तो दिशा कुछ इस प्रकार से बनती है, ठीक है। और भाई इस दिशा को हम कहते हैं एन कैप। अब कैप क्यों लगा दिया हमने, क्योंकि भाई देखो परिमाण तो हमें पहले से ही मालूम है, तो परिमाण तो हमें अब दोबारा चाहिए नहीं, हमें केवल दिशा चाहिए। तो एन कैप का मतलब क्या होता है, इसके पास दिशा तो है पर इसका परिमाण एक है। तो जब गुणा कर देंगे अगर यहां पर हम, तो क्या होगा, परिमाण पर कोई फर्क नहीं आएगा और दिशा हमें पता चल जाएगी। तो जब केवल हमें दिशा की आवश्यकता होती है तब हम कैप, एकांक सदिश, यूनिट वेक्टर का प्रयोग करते हैं। समझ में आ गया। अब जो ये एन कैप है ये दोनों पर ही लंबवत है, इस पर भी और इस पर भी। ध्यान रखना, ये भाई इस प्रकार से ना होकर इस प्रकार से माना जाएगा ऐसे, तो ये इस पर भी लंबवत है और भाई इस पर भी लंबवत है। लेकिन अगर आप ए से बी की ओर ना जाकर बी से ए की ओर आ जाओ, ध्यान दीजिएगा, तो अगर हम बी क्रॉस ए निकालना चाहें तो, तो भाई देख लो परिमाण तो वही रहेगा, तो बाकी सब तो सेम चलेगा इस प्रकार से, लेकिन दिशा, अब भाई क्या होगा, अगर आप इसे उल्टा घुमाओगे तो ये नीचे खिसकेगा, नीचे जाएगा ना, तो दिशा हो जाएगी कुछ इस प्रकार से, माइनस एन कैप। भाई पहले ऊपर की ओर था तो प्लस एन कैप, नीचे की ओर है तो माइनस एन कैप होगा। तो यहां पे क्या हो जाएगा, माइनस एन कैप। माइनस को आप इधर निकाल लो, ठीक है, तो बी क्रॉस ए क्या हो जाएगा, minus modulus of A modulus of B sine theta n cap. अब भाई दोनों में अंतर देख लो, ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए दोनों सेम सेम है, बस केवल माइनस का फर्क है। तो आप यहां पर लिख सकते हो कि ए क्रॉस बी बराबर माइनस बी क्रॉस ए।
अर्थात जो हमारा Cross product होता है वह क्रम विनिमय नियम का पालन नहीं करता है। उत्तर तो वही आएगा, बस खाली माइनस का फर्क हो जाता है क्योंकि दिशा जस्ट उल्टा हो जाएगी। तो भाई ये हो गया हमारा Cross product. तो भाई समझ में आया कि अगर Cross product है तो अगर आप जस्ट उल्टा करते हो, भाई पहले ए क्रॉस बी कर दिया तो आंसर आ गया, बी क्रॉस ए कर दिया तो भाई माइनस का फर्क आ जाता है। लेकिन अगर आपको याद हो तो भाई पिछली प्रश्नावली में हमने आपको बताया था कि डॉट प्रोडक्ट में ऐसा कुछ भी नहीं होता, क्योंकि भाई जो परिमाण है वो तो यहां पर भी सेम है, दिशा ही तो बदली है, और डॉट प्रोडक्ट के पास तो अपनी दिशा होती ही नहीं है। तो अगर उसके पास दिशा नहीं है तो परिमाण तो सेम ही आएगा, तो वहां पर दोनों के मान बराबर होते हैं, पर भाई यहां माइनस का फर्क आ जाता है। ठीक है, तो भाई ये हो गया कुल मिलाकर हमारा Cross product. समझ गए ना आप कि परिमाण कैसे आता है और दिशा को हम कैसे ज्ञात करते हैं। और भाई इस पर हम कैप यूनिट वेक्टर क्यों लेते हैं, क्योंकि हमें यहां से केवल दिशा चाहिए, हमें यहां परिमाण नहीं चाहिए। तो भाई कैप का क्या होता है, परिमाण एक होता है और उसके पास दिशा अपनी होती है। अब इसकी ना कुछ प्रॉपर्टीज को आप देख लो। अब भाई चूंकि सूत्र में जो हमारा Cross product है उसका भाई सूत्र क्या होता है, modulus A modulus B sine theta n cap. ठीक है, क्योंकि भाई सूत्र में साइन थीटा है तो जो हमारी थीटा की वैल्यू है वो साइन पे डिपेंड करेंगी। अब ध्यान देना, तो भाई पहला पॉइंट यहां मान के चलो कि अगर हमारे पास कोई दो वेक्टर हैं, ए वेक्टर और बी वेक्टर, जहां थीटा का मान जीरो डिग्री है। थीटा का मान जीरो का मतलब क्या होता है, या तो दोनों समांतर हैं, भाई अगर समांतर होंगे तब भी जीरो होगा, और अगर संरेख होंगे तब भी जीरो ही माना जाएगा। तो भाई थीटा का मान अगर आप जीरो कर दोगे तो साइन जीरो का मान जीरो होता है। ठीक है, तो अगर समांतर है, संरेख है, तो Cross product का मान जीरो हो जाएगा। ठीक है, दूसरा पॉइंट ध्यान रखिएगा इसको, अगर थीटा 90 है अर्थात कोई दो वेक्टर ऐसे हैं जो लंबवत हों, तो भाई साइन 90 का मान एक होता है। तो भाई जो हमारा ए क्रॉस बी है, अब साइन 90 का मान क्या हो जाएगा, एक, तो भाई सीधा आंसर आ जाएगा मॉड्यूलस ए और मॉड्यूलस बी। बाकी अगर आपको दिशा चाहिए तो वहां आप इस प्रकार से लगा सकते हो। तो अगर जीरो है तो इस प्रकार होगा, और भाई लंबवत है तो इस प्रकार से जाएगा। अब ध्यान दीजिएगा, यहां से एकदम ध्यान दीजिएगा, अगर आपसे पूछ दे कि ए और बी के बीच कोण कितना है, दो vectors के बीच कौन सा कोण है, तो भाई आपको ना साइन थीटा का मान निकालना पड़ेगा। ठीक है, अब देखो ये तो यूनिट वेक्टर है तो हमें इसका मॉड्यूलस निकालना पड़ेगा। तो साइन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, ये वाला यहां बटे में जाएगा। ठीक है, तो देखना कैसे निकालोगे, ए क्रॉस बी का मॉड्यूलस अपॉन में ए का मॉड्यूलस और बी का मॉड्यूलस। तो ये साइन थीटा का सूत्र हो जाएगा। वहां पर भाई कॉस थीटा का फार्मूला क्या होता था, A dot B modulus A modulus B. यहां पर है ए क्रॉस बी, लेकिन ए क्रॉस बी का हमें मॉड्यूलस निकालना पड़ेगा। तो ये हो गया हमारा तीसरा पॉइंट। कब? जब हमें बीच का कोण निकालना हो तब। अब आ जाओ आई जे के पर। अब भाई आई जे के को तो आप पहचानते हो, ये परस्पर लंबवत एकांक सदिश होते हैं। आई का मतलब है एक्स अक्ष, जे का मतलब है वाई अक्ष और के का मतलब है जेड अक्ष। ये एकांक सदिश हैं और भाई परस्पर लंबवत होते हैं। तो अगर ये तीनों लंबवत हैं तो देखना आप क्रॉस में क्या होता है, अगर आई क्रॉस आई निकलवाओगे तो जीरो आ जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार जे क्रॉस जे करवाओगे तब भी जीरो आएगा, के क्रॉस के करवाओगे तब भी जीरो आएगा, क्योंकि भाई आई और आई संरेख होंगे, बीच का कोण जीरो है तो Cross product जीरो हो जाएगा। तो अगर सेम सेम का क्रॉस करोगे तो वो जीरो हो जाएगा, ठीक है। यही नहीं, आप कहीं भी करके देख लो, मान लो आप ऐसे कर दो ए क्रॉस ए, वो तब भी जीरो हो जाना है, क्योंकि भाई बीच में कोई कोण है नहीं, जब कोण नहीं है तो उसका मान जीरो हो जाएगा। लेकिन आप चूंकि इनके बीच 90 अंश का कोण है, आपस में लंबवत है, तो भाई ध्यान दीजिएगा, आई क्रॉस जे अगर आपको निकालना हो तो इसका मान क्या होगा, आप बहुत ध्यान देना, ठीक है। अब भाई मान लो कि ये आई है और ये है जे, ठीक है, और ये हमारे पास है के, नब्बे नब्बे के हैं। तो अगर आई और जे की हम आपस में गुणा करेंगे तो उसका मान के के बराबर होगा। जो दिशा है वो के के सापेक्ष होगी ना, जो दोनों के लंबवत है वही दिशा होती है। भाई एन कैप क्या होता है, ए और बी दोनों पर जो लंब हो, तो आई और जे दोनों पर लंब कौन है, के। तो आई क्रॉस जे का मान के के बराबर होगा। जे क्रॉस के, अब भाई देखना एक सिमिट्री चलेगी एकदम, आई के बराबर होगा। के क्रॉस आई कर लो भाई, के क्रॉस आई जो है वह जे के बराबर होगी। लेकिन अगर कहीं इसका उल्टा करना पड़ जाए बाई चांस, देख लो पहले आई क्रॉस जे तो के के बराबर है, लेकिन अगर जे क्रॉस आई करना पड़ जाए तो वो माइनस के के बराबर होगा। अभी पीछे हमने बताया था अगर आप उल्टा करोगे तो दिशा बदल जाएगी और माइनस लग जाएगा। सेम यहां पे के क्रॉस जे क्या हो जाएगा, माइनस आई, और यहां पर आई क्रॉस के क्या हो जाएगा, माइनस जे, ठीक है। तो भाई ये हो गया हमारा आई जे के। अगर सेम सेम करोगे तो जीरो हो जाएगा, और अगर अलग अलग करोगे तो एक सिमिट्री चलेगी, आई जे के, जे के आई, के आई जे। अगर उल्टा करोगे तो माइनस आ जाएगा, ठीक है भाई। तो यहां तक तो समझ में आ गया होगा। अब इसके थोड़ा आगे चलते हैं और एक दो प्रॉपर्टीज और बची हुई हैं।
अब भाई हमारे पास ना दो प्रॉपर्टीज और बची हुई हैं। अब मान लो कि हमारे पास कोई त्रिभुज है, ए है, ये सी है, ये बी है, ठीक है। ये वाला ए वेक्टर है और भाई ये वाला बी वेक्टर है, ठीक है। दो वेक्टर ऐसे हों जो संलग्न भुजाओं को अगर डिनोट करते हों, अगर कुछ ऐसा दिया है तो, तो यहां से निकाल सकते हो आप त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर, भाई सूत्र क्या हो जाएगा, एक बटे दो ए क्रॉस बी मॉड्यूलस। तो अगर आपको संलग्न भुजाएं पता हो तो आप पहले ए क्रॉस बी निकालो, उसका मॉड्यूलस करो और भाई उसका आधा कर दो, तो आपको त्रिभुज का क्षेत्रफल पता चल जाएगा। इसी प्रकार एक सूत्र और बचा हुआ है, अगर आपके पास कोई समांतर चतुर्भुज है, ध्यान रखिए समांतर चतुर्भुज, और आपको उसकी संलग्न भुजाएं कुछ इस प्रकार से पता हैं, तो समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, सीधा ए क्रॉस बी मॉड्यूलस। वहां पर मॉड्यूलस का आधा करना है और यहां सीधा मॉड्यूलस, ठीक है। तो भाई इन दोनों सूत्रों को ना आपको ध्यान रखना है, ये भाई आगे ना आपको काम आने वाले हैं। तो भाई प्रॉपर्टीज तो आपको बता दी, अब भाई आपको हम बताएंगे कि अगर हमारे पास कोई दो वेक्टर हैं तो उनका हम क्रॉस निकालेंगे कैसे। भाई अभी तक आपको हमने निकालना नहीं सिखाया है। अब भाई मान लो कि हमारे पास कोई दो वेक्टर हैं, ए मान लो इस प्रकार से है two i minus three j plus four k, और हमारे पास एक बी वेक्टर है आई प्लस टू जे और प्लस थ्री के। अब हमारे पास कोई दो वेक्टर हैं और अगर हमें निकालना पड़ जाए दोनों का Cross product, तो हम कैसे निकालते हैं? तो भाई इसके लिए ना हम सारणिक का प्रयोग करते हैं। अब सारणिक से कैसे निकालते हैं एक बार ढंग से देख लेना, आई जे के। तो सबसे पहले हम लिखेंगे यहां आई जे और के, फिर उनके गुणांक नीचे लिख दो, दो माइनस तीन चार, दो माइनस तीन और चार, एक दो तीन, एक दो तीन। अब आपको ना केवल सारणिक का विस्तार कर देना है बस। अब देखना कैसे करते हैं सारणिक का विस्तार। अगर आपको आई से खोलना है तो ये गायब, ये गायब, ये बचेगा माइनस तीन गुणे तीन, तो यहां पे क्या हो जाएगा भाई, माइनस तीन गुणे तीन माइनस के नौ, फिर माइनस लगा दो, फिर ऐसे गुणा करते हैं, चार दूनी आठ, समझ गए ना। आई से खोलेंगे ये गायब हो जाएगा, पहले ऐसे गुणा बाद में ऐसे गुणा, पहले गुणा फिर माइनस करो फिर गुणा कर दो। अब बीच वाला माइनस से खुलता है, सो माइनस जे, अब जे वाला खुलेगा तो बीच वाले गायब हो जाएंगे, यहां दो तिया छह, फिर माइनस लगा दो, चार एक कम चार।
और प्लस के। अब के में क्या होगा भाई, के वाला पार्ट गायब हो जाएगा, यहां में बचेंगे दो दूनी चार और यहां माइनस के तीन, और भाई एक माइनस पहले से होता है तो हो जाएगा प्लस के तीन। अब भाई यहां गुणा कर लो तो आ जाएगा माइनस सत्रह आई और यहां पर माइनस के टू जे और प्लस सेवन के। ये हमारा हो जाएगा ए क्रॉस बी। तो भाई अगर आपको सारणिक का विस्तार करना आता है तो आप बड़े ही आराम से Cross product ज्ञात कर सकते हो, ठीक है। तो भाई यहां तक तो समझ में आ गया होगा कि Cross product होता क्या है, उसकी प्रॉपर्टीज क्या-क्या होती हैं और भाई उसे हम ज्ञात कैसे करते हैं। तो अगर यहां तक पूरा क्लियर हो गया हो तो भाई प्रश्नावली 10.4 को अब हम शुरू कर सकते हैं। तो भाई क्या करना है आपको, सबसे पहले किताब उठाइए और भाई प्रश्न नंबर एक पढ़िए। अब देखना, कोई ए वेक्टर हमारे पास है और कोई बी वेक्टर है और हमें modulus of A cross B ज्ञात करना है। तो सबसे पहले आपको ए क्रॉस बी निकालना पड़ेगा और भाई उसके बाद उसका हम मॉड्यूलस निकाल देंगे। तो भाई पहले सवाल को नोट कर लीजिए। अब भाई देख लो हमने ए वेक्टर और बी वेक्टर दोनों ही नोट कर लिए हैं। तो सबसे पहले हमें निकालना पड़ेगा ए क्रॉस बी, ठीक है। तो भाई अभी आपको हमने सिखाया था कि ए क्रॉस बी निकालते कैसे हैं। सबसे पहले एक सारणिक बना लो, यहां लिख लो आई, यहां जे और यहां के। एक माइनस सात और सात गुणांक लिखने होते हैं बेसिकली। यहां तीन माइनस दो दो, तो यहां हो जाएगा तीन माइनस दो और दो। अब यहां सारणिक को ना खोल दीजिए, सो आई से खोलेंगे तो ये वाला गायब हो जाएगा, सात दूनी माइनस के चौदह और यहां सात दूनी माइनस के चौदह, तो भाई प्लस के चौदह हो जाएंगे क्योंकि एक माइनस बीच में पहले से होता है। फिर माइनस जे खुलता है, जे वाला जो है माइनस से खुलता है, जे वाला गायब, एक दूना दो और सात तिया माइनस के इक्कीस, क्लियर। और भाई आप के से खोल दो तो के वाला गायब हो जाएगा, एक दूना माइनस के दो यहां और सात तिया माइनस के इक्कीस तो प्लस के इक्कीस हो जाएंगे। अब ए क्रॉस बी का भाई मान आपको पता चल गया है, यहां तो जीरो हो जाना है, काम खत्म है। यहां बताओ माइनस के उन्नीस बचेंगे तो आ जाएगा प्लस के उन्नीस, यहां पर भी प्लस के उन्नीस ही बचेंगे इस प्रकार से। तो भाई ये हो गया हमारा ए क्रॉस बी, लेकिन पूछ रहा है modulus of A cross B. अब मॉड्यूलस कैसे ज्ञात करोगे, उन्नीस का वर्ग और यहां उन्नीस का वर्ग, भाई सेम सेम संख्याएं हैं तो आप ऐसे डायरेक्ट भी लिख सकते हो उन्नीस अंडर रूट दो मात्रक। तो भाई ये हो गया हमारा प्रश्न नंबर एक। ऐसे करके आपको क्रॉस निकालना है। अगर मॉड्यूलस पूछे तो भाई मॉड्यूलस तो आप पहले से ही निकाल लेते हो।
अब भाई प्रश्न नंबर दो को देखिए, कह रहा है कि ए प्लस बी और ए माइनस बी की लंब दिशा में हमें मात्रक सदिश ज्ञात करना है। और भाई जहां पर ना हमें ए और बी के मान पता है, ए वेक्टर पता है, बी वेक्टर पता है, तो सबसे पहले आपको क्या निकालना पड़ेगा, आपको निकालना है A vector plus B vector, दोनों को जोड़ दो। तो भाई डायरेक्ट जोड़ लो, फोर आई हो जाएगा, यहाँ दो दो चार जे हो जाएंगे, के को देख लो भाई, के तो जीरो हो जाएंगे, ठीक है। आप देख लो ए माइनस बी वेक्टर को घटाओ यहां से, तो तीन में से एक गया तो दो आई, यहां घटाओगे तो ये जीरो हो जाएगा, लेकिन ये वाला बचेगा फोर के वेक्टर। अब कह रहा है कि इसके दोनों के लंब आपको ना एक मात्रक सदिश ज्ञात करना है। तो देख लो भाई, पहले अगर आप इसे ना कुछ मान के चलो, मान लो ये सी वेक्टर बन गया, मान लो ये डी वेक्टर बन गया, तो अभी आपको सी वेक्टर और डी वेक्टर दोनों के लंबवत कुछ करना है, कुछ लंबवत ज्ञात करना है। तो भाई लंबवत का नियम होता है कि अगर आप दोनों का Cross product निकाल दो, जो हमारा Cross product होता है वो हमेशा दोनों के लंबवत होता है। तो एन वेक्टर बराबर हमें निकालना है सी क्रॉस डी, ये सी का मान है, ये डी का मान है, निकाल के बताओ। तो भाई एन क्या हो जाएगा, देख लो पहले, यहां हो जाएगा आई जे और यहां के, यहां चार चार, तो भाई चार चार के है नहीं तो जीरो, यहां दो जे नहीं है तो जे को जीरो कर दो। अब भाई यहां खोल लो, सो आई कैसे खुलेगा देखना, ये गायब, यहां चार चक्कू सोलह केवल। फिर भाई जे से खोल लो, सो माइनस जे, जे से खोलेंगे तो चार चक्कू सोलह, और भाई इधर तो जीरो हो जाना है। अब आप के से खोल के देख लो, आप कैसे कैसे खोलोगे, के गायब, यहां जीरो और यहां चार दूनी माइनस के आठ, तो भाई यहां हो जाएगा सोलह आई माइनस सोलह जे और माइनस आठ के। ये तो हो गया हमारा एन वेक्टर, लेकिन हमें ज्ञात करना है एन कैप, ठीक है। अब भाई एन कैप ज्ञात करना है, वेक्टर नहीं। तो एन कैप का मान क्या होता है, N vector upon modulus of N vector, ठीक है। तो भाई इसका पहले आपको मॉड्यूलस भी ज्ञात करना पड़ेगा। तो पहले आप इसको ऐसे लिख लो, सोलह आई माइनस सोलह जे और माइनस एट के। अब ना इसका पहले आप मॉड्यूलस कहीं ज्ञात कर लो। तो भाई मान लो हम यहां ज्ञात कर रहे हैं इसका मॉड्यूलस, अब क्या हो जाएगा, सोलह का वर्ग, सोलह का वर्ग और आठ का वर्ग, माइनस प्लस से भाई कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि जब आप वर्ग कर देते हो तो भाई माइनस प्लस ना सब कुछ प्लस बन जाता है। यहाँ दो सौ छप्पन, यहाँ दो सौ छप्पन और यहाँ चौंसठ। अब भाई यहाँ जोड़ लो तो आ जाएगा हमारा पाँच सौ छिहत्तर और भाई उसका हो जाएगा चौबीस। तो क्या करना है, यहाँ भाग कर देना है चौबीस से, और भाई यही हमारा आंसर हो जाएगा।
अब भाई प्रश्न नंबर तीन को देख लीजिए, कह रहा है यदि एक मात्रक सदिश ए वेक्टर आई के साथ पाई अपॉन थ्री का कोण बना रहा है, ठीक है। अब भाई आई के साथ कोण का मतलब क्या है? आई के साथ कोण का मतलब है ये आपको अल्फा पता है भाई, आई का मतलब होता है एक्स अक्ष, जे के साथ कह रहा है पाई अपॉन फोर है तो ये बीटा है पाई अपॉन फोर। अब कह रहा है कि के के साथ थीटा कोण बनाता है तो भाई गामा जो है वो आपको थीटा पता है, मतलब है कि भाई पता नहीं है, थीटा निकालना पड़ेगा ना। तो कह रहा है कि पहले तो आप थीटा ज्ञात करो, फिर एक एक घटक भी ज्ञात करने हैं, ठीक है, अलग अलग आपको घटक भी ज्ञात करने हैं। तो अल्फा पता है, बीटा पता है, गामा पता है। अब ये दिक कोसाइन होती है हमारी। अब भाई दिक कोसाइन के लिए ना एक सूत्र होता है जो कि आपने पढ़ा होगा, cos square alpha cos square beta plus cos square gamma equal to one. अब cos alpha cos sixty pi upon three का मान होता है एक बटा दो, यहां वर्क कर दो। पाई अपॉन फोर का मान होता है one upon under root two, वर्क कर दो। इसका मान हमें पता नहीं है क्योंकि भाई थीटा दिया है ना, इसका हो जाएगा एक बटे चार, इसका एक बटे दो, सबको ना उधर ले जाओ तो यहां हो जाएगा cos square theta one minus one upon four और यहां वन अपॉन टू, ठीक है। अब भाई सब कुछ ना घटा लो तो यहाँ एक बटे चार बचेगा, ठीक। तो कॉस थीटा बराबर आ जाएगा एक बटा दो और थीटा बराबर क्या आ जाएगा भाई एक बटा दो मान है पाई अपॉन थ्री का, ये आ गया आपका, ठीक है। अल्फा पता, बीटा पता, गामा पता हो गया है। अब थीटा पता हो गया ना आपको, पाई अपॉन थ्री हो गया है। अब कह रहा है कि एक एक घटक बता दो। अब एक एक घटक क्या होते हैं ये भी भाई देख लो, आई कैप कॉस अल्फा, ठीक है, जे कैप कॉस बीटा और के कैप कॉस गामा, सबके मान रख दो केवल। अब भाई देख लो कॉस अल्फा का मान है एक बटा दो, सो यहां हो जाएगा एक बटा दो आई कैप। जे का मान है, सॉरी कॉस बीटा का मान है one upon under root two, so यहां one upon under root two J cap. और गामा का मान तो अभी निकाला ना हम लोगों ने, कितना हो गया है एक बटा दो, तो यहां पर भी हो जाएगा एक बटा दो के कैप। तो ये हो गए उसके घटक, ठीक है। तो भाई ये हो गया हमारा प्रश्न नंबर तीन। अब भाई प्रश्न नंबर चार पे आ जाओ। लिखा हुआ है ए माइनस बी वेक्टर है, यहां ए प्लस बी वेक्टर है, दोनों का ना हमें Cross product निकालना है और बराबर में लाना है टू ए क्रॉस बी, ठीक है। तो पहले हल करेंगे हम एल एच एस को और भाई सीधा निकालेंगे इसका Cross product. तो पहले ए की गुणा ए के साथ में, तो यहां हो जाएगा ए क्रॉस ए, ए की गुणा बी के साथ में, तो यहां पे क्या हो जाएगा ए और क्रॉस बी, फिर माइनस बी की गुणा ए के साथ में, तो यहां हो जाएगा माइनस बी क्रॉस ए, फिर माइनस बी और प्लस बी, तो यहां हो जाएगा माइनस बी क्रॉस बी। अब भाई क्रॉस में रूल क्या होता है कि जब कोई सेम सेम होगा तो जीरो हो जाएगा, क्योंकि समांतर है या संरेख है, तो ये भी जीरो ये भी जीरो, ये बचेगा। अब बचा क्या क्या है, ए क्रॉस बी बचा है, और ये क्या है माइनस बी क्रॉस ए। अगर इसको हम उल्टा करके लिख देंगे तो एक माइनस और आ जाएगा, अर्थात ये प्लस हो जाएगा। दोनों सेम सेम है तो क्या करोगे, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, और भाई यही हमें लाना था। तो ये हो गया हमारा प्रश्न नंबर चार। अब भाई प्रश्न नंबर पांच पे आ जाओ। कुछ इस प्रकार से एक समीकरण लिखा हुआ है और हमसे कह रहा है कि भाई हमें लैम्डा और म्यू दोनों के मान ज्ञात करने हैं। यहां पर एक वेक्टर है, ये एक वेक्टर है, दोनों का Cross product है और बराबर में आंसर आ रहा है जीरो वेक्टर। ठीक है, तो भाई इसका हम प्रयोग करेंगे और यहां से लैम्डा और म्यू का मान निकाल देंगे। अब इनका निकाल लो पहले Cross product. कैसे निकालोगे, पहले बना लो सारणिक, ये हो जाएगा आई, ये जे और ये के, दो छह सत्ताईस गुणांक लिख लो। अब यहां पर गुणांक क्या है, एक है, यहां लैम्डा है और यहां है म्यू, और बराबर में आंसर है जीरो। ठीक है, तो भाई जीरो का मतलब क्या है, अभी आगे हम थोड़ा सा एक्सप्लेन करने वाले हैं। पहले आप इसे खोल लो। अब देखना आई, आई से खोलोगे तो ये गायब, ये गायब, ये बचेंगे। यहां क्या हो जाएगा सिक्स म्यू, फिर माइनस करके ये वाली गुणा सत्ताईस लैम्डा, फिर माइनस जे से खोलोगे तो जे वाली लाइनें गायब हो जाएंगी, रो और कॉलम दोनों। यहां गुणा करो क्या आ जाएगा टू म्यू और माइनस सत्ताईस। अब आप के से खोल सकते हो, के से खोलोगे तो क्या हो जाएगा, के वाले गायब, यहां क्या हो जाएगा टू लैम्डा, फिर माइनस यहां पर छह बराबर। अब ये जो जीरो वेक्टर लिखा है इसका मतलब क्या है, ध्यान से देख लो। इसका मतलब है zero i plus zero j और प्लस जीरो के। अब आपको केवल तुलना करनी है। जैसे आप पहले के की तुलना कर लो, यहां जीरो लिखा है, यहां कितना लिखा है, यहां लिखा है two lambda minus six equal to zero. तो भाई क्या हो जाएगा, two lambda equal to six, lambda equal to three आ जाएगा। यहां पर जे है, यहां पर जे जीरो है, यहां पर कुछ है, तो भाई जो भी हो उसे आप बराबर में जीरो लिख सकते हो। तो ऐसे लिखोगे two mu equal to twenty seven, so mu equal to सत्ताईस बटे दो। तो भाई ये हो गए आपके लैम्डा और म्यू के मान, और ये हो गया हमारा प्रश्न नंबर पांच।
अब भाई प्रश्न नंबर छह पे आ जाओ। हमारे पास ना कोई दो कंडीशन दी हुई है कि ए डॉट बी जीरो है, ए क्रॉस बी जीरो है। तो कह रहा है कि ए और बी के बारे में आप क्या निष्कर्ष निकालते हो कि आखिर ए और बी क्या होने चाहिए। डॉट भी जीरो है, क्रॉस भी जीरो है। तो भाई हम यहाँ प्रॉपर्टीज का यूज करेंगे और आप बताइए कि डॉट कब कब जीरो हो सकता है। तो देखो भाई, गुणा दोनों की तब तब जीरो हो सकती है अगर मॉड्यूलस ए जीरो हो या मॉड्यूलस बी जीरो हो। ठीक है, ये हम डॉट वाला कर रहे हैं। अगर दोनों में से कोई एक जीरो है तो गुणा जीरो हो जाएगी, लेकिन अगर दोनों में से कोई जीरो नहीं है तब भी एक चांस है कि गुणा जीरो हो सकती है। और वो कौन सा चांस है कि अगर थीटा का मान 90 डिग्री हो, अगर दोनों लंबवत हो तो डॉट प्रोडक्ट का मान जीरो होता है। ऐसा भाई नियम है। क्रॉस में आ जाओ, क्रॉस में जीरो है तो जीरो तो तब भी हो सकता है कि अगर मॉड्यूलस ऑफ ए जीरो हो या, या लिख दो यहां पे मॉड्यूलस ऑफ बी जीरो हो। ठीक है, अगर मॉड्यूलस जीरो है तो चाहे डॉट हो चाहे क्रॉस हो, जीरो तो होना ही होना है। लेकिन अगर ए और बी जीरो नहीं है तो एक और कंडीशन है कि अगर थीटा का मान जीरो है, अगर समांतर है या संरेख है तब भी जीरो हो सकता है। अब देख लो कि दोनों में कौन सी कंडीशन आपको कॉमन दिख रही है जो भाई दोनों मिल जा रही हो। तो ये वाली कंडीशन ऐसी है जो भाई दोनों में आपको कॉमन मिल जाती है। ठीक है, क्योंकि लंबवत और समांतर दोनों साथ साथ संभव नहीं है, या तो लंबवत होगा या समांतर होगा, लेकिन दोनों में हमें ये वाली कंडीशन कॉमन मिल रही है। इसका मतलब क्या है, निष्कर्ष में आप नीचे लिख दोगे कि या तो मॉड्यूलस ए जीरो है या मॉड्यूलस बी जीरो है। ठीक है, तो भाई ये हो गया हमारा प्रश्न नंबर छह। अब भाई प्रश्न नंबर सात को देख लो। हमारे पास यहाँ कोई तीन वेक्टर हैं, ए है, बी है, सी है। ठीक है, तीनों के मान आपको गिवन है। भाई एक कंडीशन है जो कि आपको प्रूव करनी है, A cross B plus C बराबर A cross B plus A cross C, ये आपको प्रूव करना है। ठीक है, तो भाई हम सारणिक का प्रयोग करेंगे और ये वाली कंडीशन प्रूव कर देंगे। अब कैसे करोगे इसको देख लो। सबसे पहले हम b प्लस सी का मान भाई निकालेंगे, b vector plus C vector. अब b और c आप दोनों को जोड़ दो तो यहां हो जाएगा b1 plus C one I plus यहां हो जाएगा b2 plus C two J और लास्ट में क्या हो जाएगा बी थ्री और प्लस सी थ्री के, ये हो जाएगा हमारा बी प्लस सी। अब हमें बी प्लस सी का ए के साथ में क्रॉस निकालना है, अर्थात अगर आपको निकालना पड़ जाए A cross B plus C, तो अब आप बड़े आराम से निकाल सकते हो। ए वेक्टर ये है और बी प्लस सी वेक्टर ये वाला है। अब भाई कैसे निकालोगे, यहां सारणिक का हम प्रयोग करेंगे। ये हमारा आई है, ये जे है और ये वाला है के, ठीक है। A one A two A three, तो यहाँ A one A two A three, यहाँ पर गुणांक क्या है B one plus C one, यहाँ पर है B two plus C two और यहाँ पर है B three plus C three. अगर आपने भाई सारणिक को ना ढंग से पढ़ा है तो अब इस सारणिक को आप खोल सकते हो। अब देखना कैसे खुलेगा ये सारणिक, इसके ना दो भाग हो जाएंगे बड़े ही आराम से। कैसे, आई जे के, यहां पर भी लिख लो आई जे और के। जो चीजें कॉमन है वो तो वैसे ही उतर आएंगी, ए टू ए थ्री, यहां A one A two A three. जो यहां प्लस का निशान है उसे आप तोड़ सकते हो, B one B two B three, यहां C one C two C three, तो यहां हो जाएगा C one C two C three. सारणिक को आप इस प्रकार से तोड़कर लिख सकते हो। अब देख लो ये किस चीज का मान है, ए वन है बी वन है, ए वन है बी वन है, ए टू है बी टू है, ए थ्री है बी थ्री है, अर्थात ये वाली जो वैल्यू है ये ए क्रॉस बी के बराबर है, प्लस ये वाली वैल्यू ए वन है सी वन है, A two C two A three C three, A cross C के बराबर है। आपने स्टार्टिंग करी थी यहां से और आंसर में आ गया ये वाला, और भाई यही हमें लाना था, ठीक है। तो ये हो गया हमारा प्रश्न नंबर सात। अब भाई प्रश्न नंबर आठ को देख लो। अब भाई ये सवाल थोड़ा सा खास है, कह रहा है कि ए वेक्टर जो है जीरो है, बी वेक्टर वो भी जीरो है, तो ए क्रॉस बी पक्का पक्का जीरो होगा। भाई अगर दोनों ही जीरो हैं तो क्रॉस भी जीरो होगा। कह रहा है ये बात तो सही है, लेकिन कह रहा है कि क्या इसका उल्टा भी सत्य होता है क्या? अब उल्टा क्या होता है कि अगर ए क्रॉस बी जीरो है तो क्या यह जरूरी है कि ए जीरो हो या बी जीरो हो? ठीक है, ढंग से देखना कि भाई ए जीरो है बी जीरो है तब तो पक्का पक्का है कि ए क्रॉस बी जीरो होगा, लेकिन ए क्रॉस बी जीरो है तो क्या यह जरूरी है कि ये दोनों जीरो हैं? ऐसा नहीं होता है। अब देख लो कैसे, ए क्रॉस बी बराबर अगर कहीं पर जीरो लिखा हुआ है तो यहां पर दो कंडीशन है कि बराबर हो सकता है, बराबर में जीरो आएगा, ठीक है, या तो ए जीरो हो या बी जीरो हो, ऐसा तो ये वाला कह रहा है। लेकिन इसके अलावा भी एक कंडीशन है, जब ए भी जीरो नहीं होगा, बी भी जीरो नहीं होगा, तब भी क्रॉस जीरो हो जाएगा। अब कैसे होगा आपको पता होना चाहिए। अगर थीटा का मान जीरो है, अर्थात अगर ए वेक्टर और बी वेक्टर समांतर हैं या संरेख हैं, तो इनकी वैल्यू चाहे कुछ भी हो, जीरो के अलावा भी होगी तब भी क्रॉस जीरो हो जाएगा। तो समझे आप, अगर क्रॉस जीरो है तो जरूरी नहीं है कि ए जीरो है बी जीरो है, जीरो नहीं भी होंगे, अगर समांतर हैं या संरेख हैं तब भी क्रॉस जीरो हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया। तो यह है हमारा प्रश्न नंबर आठ। अब भाई प्रश्न नंबर नौ पे आ जाओ। हमारे पास कोई त्रिभुज है ए बी सी, शीर्ष हमें मालूम है और भाई हमें निकालना है एरिया। ठीक है, कोई त्रिभुज है बना के देख लो, यहाँ पे ये ए है, ये बी है, ये सी है, तीनों शीर्ष हमें मालूम है, हमें इसका एरिया ज्ञात करना है। कैसे ज्ञात करोगे? सबसे पहले आप निकालोगे ओ ए वेक्टर, ए का स्थित सदिश क्या होता है, I plus J plus two K. फिर आप निकालोगे ओ बी वेक्टर, वहां पे two I plus three J और प्लस फाइव के। आप निकालोगे ओ सी वेक्टर, क्या हो जाएगा, I plus five J plus five K. तीनों के स्थित सदिश मालूम हो गए। फिर आपको निकालना है ए बी वेक्टर और निकालना है ए सी वेक्टर। दो संलग्न भुजाएं निकाल दो, बस काम हो गया। पहले निकाल लो ए बी वेक्टर। अब भाई ए बी क्या होता है, O B minus O A, घटा लो सीधा, तो भाई ए बी वेक्टर क्या हो जाएगा, ओ बी में से ओ ए घटा लो, तो यहां आ जाएगा आई, यहां हो जाएगा टू जे और वहां पर आ जाएगा थ्री के। ये आपको ए बी मालूम हो गया। अब निकाल लो ए सी वेक्टर। ठीक है, अब ए सी कैसे निकालोगे, ओ सी माइनस ओ ए, तो भाई ए सी का मान निकाल लो, ओ सी में से ओ ए घटाओ, आई आई गायब हो जाएंगे, फाइव जे ओ जे यहां हो जाएंगे फोर जे और यहां पर आ जाएगा थ्री के। क्लियर, ए बी और ए सी मालूम हो गया। अब निकालेंगे हम त्रिभुज का क्षेत्रफल। त्रिभुज का क्षेत्रफल सूत्र होता है एक बटा दो ए बी और क्रॉस ए सी का मॉड्यूलस। तो सबसे पहले ए बी क्रॉस ए सी निकाल लो, तो ए बी और क्रॉस ए सी, निकालो भाई, यहाँ आई, यहाँ जे और यहाँ के। देखना ए बी में एक दो तीन, तो यहाँ एक दो तीन, यहाँ चार और तीन, आई नहीं है तो यहाँ जीरो चार तीन। अब खोल लो, सबसे पहले आई के साथ खोलोगे, दो तिया छह और चार तिया बारह, तो सिक्स माइनस ट्वेल्व, माइनस जे के साथ खोलोगे तो एक तिया तीन और बाकी तो जीरो हो जाएगा। के के साथ खोलोगे तो के वाला गायब भाई, एक चक्कू चार और बाकी जीरो हो जाएगा। मान कितना आ गया देख लो, यहां हो जाएगा माइनस सिक्स आई, वहां पे हो जाएगा माइनस थ्री जे और प्लस फोर के। ठीक है, अब हमें निकालना है हाफ मॉड्यूलस, सो हाफ पहले लगा लो, मॉड्यूलस क्या हो जाएगा, छह का वर्ग, तीन का वर्ग, चार का वर्ग। माइनस से मॉड्यूलस पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। यहां हो जाएगा छत्तीस, यहां नौ और यहां सोलह, छत्तीस नौ पैंतालीस सोलह इकसठ, तो भाई यहां आ जाएगा अंडर रूट इकसठ और बटा दो, और यहां लिख दो मात्रक स्क्वायर। ये भाई हो जाएगा हमारे त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल। ठीक है भाई, समझ में आ गया। तो अगर आपको बिंदु मालूम है तो सबसे पहले निकालो स्थित सदिश, फिर वहां से कोई दो संलग्न भुजाएं निकाल लो, उनका निकालो Cross product और फिर उनका मॉड्यूलस का हाफ कर दो, तो आपको त्रिभुज का क्षेत्रफल पता चल जाएगा। अब भाई प्रश्न नंबर दस पे आ जाओ। हमारे पास ए वेक्टर है, बी वेक्टर है। कह रहा है कि ये दोनों ही वेक्टर समांतर चतुर्भुज की संलग्न भुजाएं हैं, तो हमें समांतर चतुर्भुज का ना क्षेत्रफल निकालना है। तो भाई सीधा सूत्र आपने पढ़ा है, ए क्रॉस बी का मॉड्यूलस, अगर ये संलग्न भुजाएं हैं तब, तो सबसे पहले आप क्या करोगे, आप निकालोगे ए क्रॉस बी का मान। ठीक है, आराम से निकाल लोगे क्योंकि भाई आई जे के में है, सारणिक बनाओ और मान निकाल लो। और उसके बाद में आप यहां से क्या करोगे, उसका निकालोगे मॉड्यूलस, जो भी हमारा ए क्रॉस बी आएगा उसका आप निकालोगे मॉड्यूलस। ठीक है, और भाई आंसर में लिख दोगे वही हमारा क्षेत्रफल होगा। तो भाई यहां से आपको निकालना है Cross product, फिर उसका निकालना है मॉड्यूलस, और भाई कमेंट में हमें बताना है कि आंसर कितना आ रहा है। तो भाई ये था हमारा प्रश्न नंबर दस, और भाई इस प्रकार प्रश्नावली दस दशमलव चार पूरी होती है।